A very good morning students, I am Hemlata Mishra from Navjyoti Global School Pahadpani. और आज जो हम लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, CLASS 6th के हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4, जिसमें हम पढ़ेंगे इन द अर्लीस्ट सिटी, मतलब पहले जो सिटीज़ होते थे वहाँ कैसे घर थे, कैसे मकान थे, कैसे लोग वहाँ रहते थे, हड़प्पन सिटीज़ क्या है, हड़प्पा के बारे में हम सिटी क्या थी, ठीक है, फिर इसका जो एंड है वो एक मिस्ट्री बन के रह गया है, ठीक है। अभी इन सब चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो इसमें स्टार्टिंग में पहले आपको एक स्टोरी दी है यहाँ पे, सेविंग एन ओल्ड बिल्डिंग, जिसमें कि इसमें हमें स्टोरी में बताया है कि कैसे हमें जो ओल्ड बिल्डिंग्स हैं वो कितनी अच्छी है, हमें उन्हें सेव करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्टोरी दी है वो जसपाल और हरप्रीत दो स्टूडेंट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, इनकी स्टोरी दी है। So Jaspal and Harpreet were playing cricket in the lane outside their house. अब जसपाल और हरप्रीत क्या है, अपनी गली में वो क्रिकेट खेल रहे थे, अपने घर के बाहर क्रिकेट खेल रहे थे, ठीक है। When they notice the people who were admiring the dilapidated old building in that in that children called the haunted house. अब क्या है, उन्होंने जब वो क्रिकेट खेल रहे थे अपने घर के बाहर गली में, तो उन्होंने नोटिस किया कि जो वहाँ पे लोग खड़े हैं वहाँ पे एक बहुत ही पुरानी और जो खाली बिल्डिंग है वो पड़ी हुई है, ठीक है। वहाँ पे जो खाली बिल्डिंग है जिसे कि लोग जो है वहाँ पे खड़े हुए लोग हैं उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, ठीक है। जिसे कि बच्चे क्या सोचते हैं, खाली जो बिल्डिंग है बंजर है, हॉन्टेड हाउस उन्हें बोलते हैं वो भूतिया घर। तो जो लोग खड़े हैं वहाँ पे उसकी तारीफ़ कर रहे हैं, उनमें से कोई बोल रहे हैं लुक एट द आर्किटेक्चर। एक आदमी बोलता है कि आर्किटेक्चर देखो इस बिल्डिंग का कितना अच्छा है। Have you seen the fine wood carving, कितने अच्छे से यहाँ पे जो वुड की क्रेविंग की गई है, कितने अच्छे से सीधे चीज़ें जो है बनाई गई हैं, ठीक है। तो वो लोग बोलते हैं we must write to the minister so that she arrangements to repair and preserve these beautiful houses. वो बोलते हैं कि हमें एक औरत बोलती है कि यहाँ हमें जो है मिनिस्टर से बात करनी चाहिए कि ये जो ओल्ड बिल्डिंग है, ओल्ड हाउसेज है, इनको जो है अच्छे से रिपेयर करा जाए और प्रिजर्व करा जाए, क्योंकि काफ़ी सुंदर लग रही थी उन्हें वो देखने में, ठीक है। तो फिर बच्चे सोचते हैं why they wondered would anybody be interested in the old run down house. तो फिर बच्चे सोचते हैं कि क्यों ये लोग इतनी पुरानी जो बिल्डिंग है टूट गई है, इसमें इतना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। चलिए अब हम आगे पढ़ते हैं द स्टोरी ऑफ हड़प्पा। हड़प्पा के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, हड़प्पा की स्टोरी क्या है। तो very often old building have a story, story to tell. अब देखिए बहुत से बार क्या होता है, जो ओल्ड बिल्डिंग्स होती है ना, उनके पास एक अपनी कहानी होती है, ठीक है। जैसे कि बहुत सारी ओल्ड बिल्डिंग है, जो चीज़ें जो हमें मिली थी उससे हमें बहुत सारी कहानियाँ पता चली थी। So nearly hundred and fifteen year ago, like आज से सौ से डेढ़ सौ साल पहले क्या था, जब रेलवे लाइंस सबसे पहले बिछाई जा रही थी। When railway lines were being laid down for the first time in the Punjab. तो देखिए सबसे पहले रेलवे लाइन कहाँ बिछाई गई, पंजाब में। तो पंजाब में जब सबसे पहले रेलवे लाइन जो है बिछाई जा रही थी, तो engineer stumbled upon the site of the Harappa in present day Pakistan.
मतलब जो इंजीनियर है उस साइट में जहाँ पे वो रेलवे लाइन बिछा रहे थे तो उन्होंने वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ देखी जिससे कि वो एकदम शॉक रह गए। वो जो अभी एरिया है हड़प्पा वाला, वो अभी प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, ठीक है। तो इंजीनियर जब वहाँ पे रेलवे लाइन बिछा रहे थे तो उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ देखी कि जिससे वो एकदम शॉक हो गई। To them it seem like a mound that was a rich source of readymade high quality bricks. उन्होंने देखा एक माउंट टाइप का है जिसमें क्या है, बहुत ही हाई क्वालिटी के ब्रिक्स, एक बिल्डिंग टाइप की देखी उन्होंने जब खुदाई की, वहाँ पे देखा कि एक बहुत ही अच्छा माउंड है जिसमें क्या है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के ब्रिक है और डेफिनेटली ब्रिक्स अच्छी क्वालिटी की होंगी, तभी इतने साल पहले से अभी भी वो चीज़ है अभी तक प्रेजेंट है और उसमें अभी तक ऐसी कोई ख़राबी भी नहीं आई है। तो उन्होंने क्या करा, so they carried off thousands of brick. उन्होंने देखा कि ब्रिक्स तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, तो उन्होंने क्या करा, उन उसमें से कुछ ब्रिक्स, बहुत सारी ब्रिक्स उस बिल्डिंग से निकाल ली, ठीक है। From the walls of the old building, वहाँ से उन्होंने उन ब्रिक्स को जो है यूज़ उठा लिया और उनको कहाँ यूज़ करा, सिटी के रेलवे लाइंस में को बनाने में यूज़ करा, जिससे उन लोगों का खर्चा भी बन बच गया और उनको क्या है, एक अच्छी क्वालिटी की ब्रिक्स भी मिल गई। Many buildings were completely destroyed, कुछ कुछ बिल्डिंग्स थी जो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दी गई थी। फिर क्या है, then about eighty years ago, फिर लाइक अस्सी साल पहले क्या हुआ, archaeologist found the site and realise that this was one of the oldest city in the subcontinent. फिर कुछ टाइम पहले आर्कियोलॉजिस्ट मतलब जो हिस्ट्री के बारे में या सारी चीज़ें पास्ट के बारे में रिसर्च करते हैं, उन्होंने लाइक आज से अस्सी साल पहले उन्हें एक ऐसी साइट मिली, ठीक है, जहाँ पे उन्होंने देखा, उन्हें ये रियलाइज़ हुआ उस साइट को देख के कि मतलब जो ये साइट है, मतलब ये जो भी सब कॉन्टिनेंट रहा पूरा, उसकी सबसे ओल्डेस्ट, उसकी सबसे पुरानी सिटी होगी, ऐसा कुछ मिला होगा वहाँ उन्हें, जिससे देख के उन्हें ऐसा लगा होगा। As this was the first city to be discovered, all other sites from where similar buildings were found, ठीक है, वर डिस्क्राइब्ड एज हड़प्पा। ठीक है, उन्होंने ये सोचा कि ये सबसे पहली सिटी जो है वो डिस्कवर्ड की गई होगी। और फिर all other sites from where similar building, फिर और भी ऐसे साइट मिली जहाँ पे उन्हें सिमिलर टाइप की, सेम टाइप की बिल्डिंग उन्हें मिली, ठीक है, और एंड वर फाउंड डिस्क्राइब, फिर उन्हें क्या बोला उन्होंने, हड़प्पन उन्हें ये बोला। So these cities develop like, ये सिटीज़ देखिए forty seven hundred years ago ये सिटीज़ डेवलप हुई थी और अभी भी लाइक आज से अस्सी, आज से डेढ़ सौ साल पहले भी लोगों को वहाँ पे ब्रिक्स मिल रही है, बिल्डिंग्स मिल रही है। तो खुद सोचिए कि कितनी अच्छी क्वालिटी की ब्रिक्स होंगी, कितने अच्छे तरीके से बिल्डिंग्स को बनाया गया होगा कि अभी तक वो थी, आज से अस्सी या डेढ़ सौ साल पहले वो डिस्ट्रॉयड नहीं हुई थी। तो फिर अब देखिए व्हाट वाज स्पेशल अबाउट, अब इन सिटीज़ को जो वो मिली थी इनके बारे में स्पेशल क्या था, खासियत क्या थी इसकी, इन सिटीज़ की, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। So many of these cities were divided into two or more part. अब इनमें से जो सिटीज़ मिली थी इनमें से बहुत सारी सिटीज़ क्या थी, दो या फिर दो से ज़्यादा, मान लीजिए एक सिटी है उसको दो या फिर दो से ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड किया गया था।
Usually the part of the west was smaller but higher. अब देखिए जो पार्ट वेस्ट के साइड में था, एक सिटी है, ठीक है, उसे डिवाइड किया गया है दो पार्ट में या दो से ज़्यादा। तो अभी जो, जो सिटी की बात कर रहे हैं इसे जैसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो जैस जो वेस्ट का साइड है वो क्या था, स्मॉलर एरिया में था, लेकिन क्या था, हायर था, मतलब थोड़ा ऊंचाई में था जो वो सिटी का पार्ट था, और क्या था, स्मॉलर एरिया में था, मतलब जगह थोड़ी कम थी। So archaeologist describe this as the citadel. तो आर्कियोलॉजिस्ट ने इसको क्या बोल दिया, सिटेडियल बोलता है, बोल दिया। फिर generally the part of the east was larger but lower. अब उन्होंने देखा कि जो सिटी है, ठीक है, उसका जो ईस्ट वाला पार्ट उन्होंने देखा कि ईस्ट वाला जो पार्ट होगा वो क्या है, वेस्ट वाला पार्ट देखा क्या है, वो हाइट पे है, लेकिन क्या है, एरिया कम है, कम एरिया में फैला हुआ है। फिर उन्होंने देखा जो ईस्ट के साइड जो सिटी थी वो क्या थी, बहुत ही बड़ ज़्यादा थोड़े, अ, ज़्यादा एरिया में फैली हुई थी, लेकिन लोअर एरिया में थी, मतलब थोड़ा नीचे को थी, हाइट में ज़्यादा हाइट में नहीं थी। तो इसे क्या बोलते थे, this is called the lower town भी उन्होंने इसे बोला। So very often walls of baked brick were, uh, build around each part. मतलब लेकिन ऐसा था कि जो दोनों पार्ट, पार्ट था ना, वेस्ट वाला पार्ट था, ईस्ट वाला पार्ट था, वहाँ पे क्या था, जो दीवारें बनाई गई थी ना, वो बेक मतलब जो ब्रिक है, उस ईंट है, उसको बहुत से अच्छे से पका के जो है दीवारें बनाई गई थी। तो ठीक है, the bricks were so well made that they have lasted for thousand of year. अब देखिए ब्रिक्स को भी जो इतने अच्छे से पकाया होगा, इतने अच्छे से बनाया होगा, तभी वो इतने सालों तक, ठीक है, इतने ईयर तक अभी भी जो है हमें सही सलामत वो चीज़ें दिख रही हैं। The bricks were laid in an interlocking pattern and that made the walls strong. अब जो ब्रिक है उनको इंटरलॉकिंग पैटर्न में, मतलब इंटरलॉकिंग मतलब अच्छे से किसी चीज़ को किसी में फिक्स कर देना, इंटरलॉकिंग पैटर्न में जो है ब्रिक्स को फिक्स किया जाता था, तभी वो वॉल जो है इतनी स्ट्रॉन्ग है और आज तक प्रेजेंट है। यही चीज़ है स्पेशल इन सिटीज़ के बारे में। और भी चीज़ें जो है स्पेशल इन सिटीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। In some cities special building were, uh, collect constructed on this citadel. और कुछ सिटीज़ में क्या था, बहुत ही स्पेशल बिल्डिंग थी जो सिटाडेल में कल-, uh, कंस्ट्रक्ट बनाई गई थी। सिटाडेल क्या था, जैसे यहाँ हमने ऊपर पढ़ा था ना कि, अ, जो हमारा वेस्ट वाला एरिया था जो कि स्मॉलर था लेकिन हाइट पे था, वहाँ पे जो है कुछ बहुत ही स्पेशल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की गई थी। जैसे कि मोहनजोदाड़ो, आपने सुना भी होगा अभी मोहनजोदाड़ो का नाम आपने, ठीक है। A very special tank which, uh, archaeologist call the great bath. Mohenjodaro में क्या था, एक बहुत ही बड़ा टैंक जो है वहाँ पे बना गया था, जो कि अभी भी ये लोगों को वहाँ पे देखने को मिलता होगा, जो कि इस एरिया में बिल्ड था, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखाया भी है वो टैंक, ये टैंक था, इतना बड़ा टैंक यहाँ पे इस एरिया में बिल्ड किया गया था। यहाँ पे जो है मे बी इसे क्या बोलते थे, ग्रेट बाथ। वो लोग बोलते हैं कि यहाँ पे जो है लोग अपनी, आ, जब कुछ अच्छा काम होता होगा या फिर किसी अच्छे से मौके पे लोग यहाँ पे आके क्या है नहाते होंगे, स्नान करते होंगे। वहाँ पे उन्हें ये देखने को मिला था कि एक बहुत ही बड़ा एरिया है, ये वेस्टर्न साइड में था, आ, मतलब थोड़ा हिली जो अपर पार्ट में है, और वहाँ पे एक ग्रेट टैंक उनको मिला था।
ठीक है। और वहाँ पे क्या था, this was lined with bricks, यहाँ इसमें ब्रिक्स लगाई गई थी और प्लास्टर भी था। And made water tight with a layer of natural tar. और क्या है, ब्रिक्स ऐसे लगाई गई थी कि इन ब्रिक्स के अंदर पानी ना जा सके, क्योंकि टैंक के अंदर पानी है, तो ब्रिक्स ऐसे लाइन बाय लाइन लगाई गई थी, इतनी अच्छे से लगाई गई थी कि उसमें पानी नहीं जा सके। And there were steps leading down it to form two sides. और क्या है, वहाँ जो स्टेप सीढ़ियाँ भी थी जो ऊपर से नीचे टैंक में जाने के लिए लगाई गई थी, दोनों साइड से सीढ़ियाँ थी। While there were rooms on all side, और चारों साइड क्या थे वहाँ रूम्स थे। अब देखिए इसमें देखिए आप, देखिए ये टैंक हो गया, यहाँ पे बीच में टैंक है, ये वॉल्स यहाँ साइड में दिए, और ऊपर क्या है यहाँ पे से सीढ़ियाँ हैं दोनों साइड से, जहाँ से कि लोग लोग चल के नीचे आते होंगे और यहाँ पे बात करते होंगे। और इसके जो चारों ओर है ना, यहाँ चारों ओर क्या है, रूम्स उन्होंने बनाए थे। इसे ग्रेट बाथ भी बोलते हैं। So, uh, water was probably brought in from, from a well and drained out after use. अब क्या है, लोग सोचते थे कि जो इतना बड़ा ग्रेट बाथ है तो यहाँ पे पानी कहाँ से आता होगा, मतलब वो सोचते थे कि प्रोबेबली वाटर जो है, जो आसपास के वेल है, कुएँ हैं, वहाँ से वाटर लाया जाता होगा। और जब बात कर लेते होंगे उसके बाद वहाँ से जो है उस वेल से, उस सॉरी टैंक से बाहर निकल जा, जा मतलब बाहर निकाल देते होंगे पानी। So perhaps important people took a dip in the tank on a special occasion. मतलब यही बोला है कि जो इम्पोर्टेंट लोग होते होंगे, लाइक वहाँ के राजा महाराजा लोग होते होंगे या रूलर्स होते होंगे, वो किसी स्पेशल ओकेजन में, मतलब जब त्यौहार होता होगा या फिर कोई अच्छी चीज़ वहाँ होती होगी तो वहाँ पे वो जो है डुबकी लगाते होंगे, वहाँ पे बाथ लेते होंगे। जैसे अभी गंगा रिवर है, कुछ स्पेशल ओकेजन हो तो यहाँ लोग क्या है वहाँ पे जाके बाथ लेते हैं, डुबकी लगाते हैं। तो ऐसे ही मोहनजोदाड़ो में भी उन्होंने एक टैंक बनाया था, ठीक है, जिसमें पानी वो वेल से लाया जाता था और सीढ़ियाँ थी जिससे कि वो नीचे जाते थे, ठीक है, टैंक में। और उस टैंक के चारों ओर जो है कोर्टयार्ड जो है कमरे बने हुए थे और किसी स्पेशल ओकेज़न में यहाँ पे जाके लोग जो है बाथ लेते थे अपनी। See other cities such as Kalibangan and Lothal had fire altars where sacrifices may have been performed. फिर और सिटीज़ लाइक जो कालीबंगन और लोथल लोथल थे, वहाँ पे फायर अल्टर्स मतलब आ, कुछ चीज़ें बनाया गया होगा जहाँ पे ये दिखाया था कि मतलब यहाँ पे लोगों की बलि दी जाती होगी, ऐसा कुछ माना जाता था कि यहाँ पे सेक्रीफाइसेस जो हैं लोग देते होंगे किसी, जैसे मतलब उन्होंने कुछ चीज़ मांगी, ठीक है, तो वो पूरा होने के लिए लोग अपने सेक्रीफाइसेस यहाँ पे देते होंगे, ऐसा वहाँ पे फायर अल्टर्स जो है मिले गए थे। And some cities like Mohenjodaro, Harappa and Lothal had elaborate store houses. और जैसे कि मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा हो गया, लोथल हो गया, इन सिटीज़ के क्या थे, अपने बहुत बड़े स्टोर हाउसेज थे जहाँ पे वो अपना सामान स्टोर करके रखते थे।
अब घरों के बारे में बताया कि यहाँ के घर कैसे हुआ करते थे और यहाँ के ड्रेन सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम जहाँ से वेस्ट निकलता है वो कैसा था और यहाँ की स्ट्रीट्स जो गलियाँ थीं वो कैसी थी, इसके बारे में बताया गया है। तो देखिए generally houses were either one or two stories, जो हाउसेस थे लाइक वो एक या दो मंजिला, ठीक है, इतने ही हाई होते थे, इससे ज़्यादा नहीं होते थे, या तो एक मंजिला होता था या तो दो मंजिला। With rooms build around a courtyard. तो वहाँ पे क्या था, बीच में क्या था, एक बहुत ही बड़ा कोर्टयार्ड बनाया जाता था। जैसे ये मान लीजिए ये पूरी एक ज़मीन है, ये पूरा एक एरिया है, तो इसके बीच में क्या है, एक बहुत ही बड़ा खुला आँगन बनाया जाता था और इस आँगन के क्या है, चारों ओर क्या है, कमरे बनाए जाते थे। ऐसे पहले वो घर का स्ट्रक्चर था कि बीच में एक खुला आँगन होगा और उस आँगन के चारों ओर कमरे बनाए जाएँगे। Most houses had a separate bathing area, बहुत से हाउस ऐसे थे जिनका अपना अलग से बाथिंग एरिया था। And some had wells to supply, और किसी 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 के पास क्या था, अपने कुएँ भी थे जहाँ से वो अपने पानी लेके आते थे। So many of these cities has covered drain, इनमें से बहुत सारी सिटीज़ के पास क्या था, अपने कवर्ड ड्रेन्स थे ना, जहाँ से वेस्ट पानी जो निकलता है वो पूरा कवर्ड था, खुला नहीं था कि देखिए कितनी साफ़ सफाई अच्छे से रहते थे, पूरा कवर्ड ड्रेन था। Notice how carefully these were laid out in a straight line, और मतलब एक स्ट्रेट लाइन थी और बहुत ही अच्छे से जो है ड्रेन कवर्ड किया गया था। Although you can not see it, हम जो है ड्रेन क्योंकि कवर्ड था तो उन्हें देख नहीं सकते थे। Each drain had a gentle slope so that water could flow, uh, flow through it. और क्या था, हर ड्रेन में एक जेंटल स्लोप था, ढलान टाइप की थी नीचे को, जिससे कि क्या है पानी अच्छे से उसमें से फ्लो हो सके। Very often drains in houses were connected to those on the streets. अब क्या था, मोस्टली क्या होता था, जो हाउसेस का वेस्ट निकलता था, जो हाउसेस में ड्रेन थे वो किससे कनेक्ट करते थे, जो स्ट्रीट्स हैं, ठीक है, स्ट्रीट हो गया, गली मोहल्ले हो गई, वहाँ पे के जो ड्रेन थे उससे कनेक्ट करते थे। और and smaller drain and led to the bigger one. फिर जो स्ट्रीट्स था, स्ट्रीट के ड्रेन जो थे, स्ट्रीट से जितना भी वेस्टेज जाएगा वो कहाँ पे होता था, एक स्मॉलर ड्रेन होगा जहाँ से हर घरों से, हर स्ट्रीट से मिलके ड्रेन जा रहा है, ठीक है, गंदा पानी जा रहा है, वहाँ पे कनेक्टेड होता था। और ये स्मॉलर ड्रेन से फिर जितना भी वेस्टेज आता था वो एक बहुत ही बिगर ड्रेन था, उससे जाके कनेक्ट होता। तो मतलब ये क्या थी, सारे ड्रेन्स आपस में कनेक्टेड थे एक दूसरे से। तो इससे क्या है, as the drains were covered, अब जैसे ड्रेन जो है हमारे कवर्ड थे तो इंस्पेक्शन होल जो है वहाँ पे उन्होंने बनाए थे जिससे कि वो उनको कुछ कुछ टाइम पे अपना क्लीन कर सकें, ठीक है, इसलिए इंस्पेक्शन होल बनाए थे। All three houses, drains and streets were probably planned and built at the same time. अब जो ये हाउसेज और ड्रेन्स और स्ट्रीट स्ट्रीट है ना, इन सबको बनाने से पहले एक ही साथ इनकी प्लानिंग की जाती थी कि जैसे एक घर है तो वहाँ से इस, यहाँ से इसका ड्रेन निकलेगा, फिर ये इस स्ट्रीट में जाके मिलेगा, फिर ये स्ट्रीट का ड्रेन इस स्मॉलर ड्रेन में मिलेगा, फिर ये स्मॉलर ड्रेन यहाँ पे बिगर ड्रेन में जाके मिलेगा। तो सारी प्लानिंग जो है ना एक साथ की जाती थी, उसके बाद जो है ये घर और ड्रेन बनाए जाते थे।
अब देखिए ये यहाँ पे आपको ड्रेन्स का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है। A street in the Mohenjodaro, ये स्ट्रीट है जहाँ पे ड्रेन का एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। आपको कि ऐसे देखिए कैसे यहाँ से गलियों से स्ट्रीट्स है, यहाँ से ड्रेन है, ठीक है, बिगर ड्रेन में जाके फिर ये मिल रहा है, ये घरों से आ रहा है, ये आपको एग्जाम्पल दिया है। फिर लाइफ इन द सिटी, अब सिटी में जो लोग रहते थे उनकी लाइफ कैसी थी, वो कैसे रहते थे। Harappan city was a very busy place, जो हड़प्पन सिटी थी वो बहुत ही बिजी प्लेस थी। यहाँ के जो लोग थे वो अपने काम काजों में बहुत ज़्यादा बिजी रहते थे। There were people who plan the construction of special building in the city. अब कुछ लोग थे जो कि क्या प्लान करते थे कि जो बिल्डिंग है वो स्पेशल सिटीज़ में कैसे बनेगी। कुछ लोग होते थे जो प्लान करते थे, तो कौन होते होंगे वो लोग? डेफिनेटली हेड होते होंगे। तो they were probably the ruler, जो उस एरिया का रूलर होता होगा, ठीक है, जो हेडमैन होता होगा वहाँ का, वो ही डिसाइड करता होगा कि कंस्ट्रक्शन कैसे ही होगा इन स्पेशल बिल्डिंग का। It is likely that the ruler send people to distant land to get metals. अब जो है रूलर जो वहाँ के लोग होते होंगे उनको इधर उधर जगहों पे भेज भेजता होगा जिससे कि वहाँ से मेटल लेके आए और जो इस मतलब बिल्डिंग बनाने के लिए स्टोन्स लेके आए और अदर भी बहुत सारी चीज़ें लेके आए जो उन्हें चाहिए, जिनकी उनकी ज़रूरत है कंस्ट्रक्शन करने के लिए। They may have kept the most valuable object such as the ornament of gold and silver और ब्यूटीफुल बीड्स फॉर देमसेल्फ। अब जो राजा लोग होते होंगे वो क्या करते होंगे, अब वो लोग और गोल्ड और सिल्वर और ब्यूटीफुल ऑर्नामेंट्स भी जगह से गांव के लोग लेके आते होंगे, लेकिन जो राजा लोग हैं वो लोग अपने पास ये सारी जो इम्पोर्टेंट या फिर इतनी प्रीशियस चीज़ें थी वो अपने पास ही खुद के लिए रख लेते थे। And there were scribes people who knew how to write, और वहाँ पे कुछ स्क्राइब्स पीपल मतलब जो कि लो, जो लोग लिख, जिन्हें पता होता था कि कैसे लिखना है, वो पढ़े लिखे थे, वो लिखते भी थे, ठीक है। हु हेल्प प्रिपेयर द, वो लोग क्या एक सील बनाने में, सील मतलब स्टैम्प होती है ना, जो हम आजकल भी जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें स्टैम्प लगाते हैं, तो उन लोग को मतलब जैसे वो पढ़े लिखे लोग थे, थोड़ा वो लिखना जानते थे, तो उन्होंने सील बनाने में भी हेल्प करी। And perhaps wrote on other material that have not survived, ठीक है। और कुछ ऐसे मटेरियल में भी उन्होंने लिखा होगा जो कि आज तक बचे नहीं हैं सारे materials. Beside there were man and women craft person, और मैन और वुमेन भी थे जो क्राफ्ट पर्सन थे, अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते थे, making all kind of things, या तो अपने घरों के लिए बनाते थे और या फिर वर्कशॉप में जो है वहाँ अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते थे। So people were travelling to distant land और रिटर्निंग विद रॉ मटीरियल्स, और जो पीपल जो लोग जो इधर उधर जाते थे वहाँ से रॉ मटीरियल लेके आते थे और मतलब बहुत सी चीज़ें चीज़ें वहाँ से लेके आते थे और वहाँ के स्टोरीज़ मतलब वहाँ क्या था कैसा था वो भी चीज़ें उनके साथ वो देखते होंगे, उन्हें पता चलता होगा। So many terracotta toys have been found and long time ago children must have played with these. तो टेराकोटा के टॉयज़ भी जो है प्रेजेंट दिखाए गए थे, यहाँ पे आपको दिखाए गए हैं ये टेराकोटा के टॉय है, जिससे माना जाता है कि हाँ वहाँ के बच्चे जो हैं इन टॉयज़ से खेलते होंगे।
देखिए new craft in the cities के बारे में यहाँ पे आपको दिया गया है। So let us look at some of the object that were made and found in Harappan cities. अब यहाँ पे हमें दिखाए गए हैं कुछ ऑब्जेक्ट जो कि हड़प्पन सिटीज़ में, ये सारे जो ऑब्जेक्ट दिखाए गए हैं ना हड़प्पन सिटीज़ में बनते होंगे, ठीक है, वहाँ लोग ने बनाए होंगे। Most of the things that have been found by archaeologist are made of stone, shell and metal. और जो बहुत सारी चीज़ें जो आर्कियोलॉजिस्ट को हमारे मिली है, देखा गया है कि वो बहुत सारी चीज़ें उनमें से ऐसी हैं जो पत्थर की, शेल की या फिर मेटल की बनी है। मेटल में क्या क्या हो गया, क्रॉप, ब्रोंज, गोल्ड या फिर सिल्वर, इन सारे मेटल्स की मिलके बनी हुई है। और जो कॉपर और ब्रोंज थे वो क्या क्या बनाने के काम आते थे, लाइक टूल्स हो गया या फिर हथियार, उनके वेपन्स हो गए, ऑर्नामेंट्स, ज्वेलरी या फिर वेसल्स जो है, ये सारी चीज़ें बनाने के काम आते थे। और जो गोल्ड और सिल्वर है वो भी ऑर्नामेंट्स या फिर वेसल बनाने के काम आते थे। और perhaps the most striking finds are those of वहाँ बीड्स, वेट्स और ब्लेड्स भी सारी चीज़ें उन्हें मिली थी। अब देखिए the Harappan also made seals out of stone. Harappan जो है सील्स, स्टोन्स की हेल्प से सील से सील बनाते थे। These are generally ये रेक्टेंगुलर होते थे, रेक्टेंगुलर फॉर्म में, और उसमें यूजुअली क्या है, एक एनिमल की आ, मतलब रेक्टेंगुलर फॉर्म में एक स्टोन होगा, ठीक है, स्टोन से बनाते थे ना, स्टोन है, ठीक है, रेक्टेंगुलर फॉर्म में, उसमें क्या एक एनिमल की इमेज बना दी, यहाँ पे ऊपर आपको दिया भी है, जैसे ये सील है रेक्टेंगुलर फॉर्म में है, ये एक एनिमल की उसमें इमेज बना दी है, स्टोन की हेल्प से बनाते थे। और ये जो है ये टेराकोटा टॉयज़ हैं जिससे कि बच्चे खेलते थे पहले वहाँ पे। अब यहाँ पे आपका दिया है cottons was probably grown at Mehrgarh for about from about सात हज़ार साल पहले से जो कॉटन है प्रोबेबली मेहरगढ़ में जो है उगाया जाता था। Actual pieces of clothes were found attached to the lid of a silver vase and some copper object at the Mohenjodaro. अब क्या है जो uh, मतलब क्लोथ्स थे जो कॉटन को बने, कॉटन के क्लोथ बने हुए थे, उसमें जो सिल्वर जो ग्लास के वेस होते थे, ठीक है, या फिर वेस में वेस होते हैं ना जो घर में अभी हम सजाने के लिए लगते हैं, वो ग्लास के वेस हो गए या फिर आ, सिल्वर के वेस हो गए, उसमें क्या था जो उसके ऊपर से मुंह होता है ना, वहाँ पे को क्या है वो कपड़ा बांधे रहता था जो कि कॉटन का बना हुआ होता था। और जो आर्कियोलॉजिस्ट है उनको क्या मिला, स्पिंडल वर्ड्स भी, होल्स भी वहाँ से मिली हैं जो कि टेराकोटा और फाइनेंस का बना हुआ है। ये फाइनेंस जो है एक आर्टिफिशियल कंपाउंड है, नेचुरली नहीं मिलता था, जो कि गम की हेल्प से इसको अच्छा शेप और साइज़ दे के बनाया जाता था यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, ये जो है they were use to spin thread को स्पिन करने के काम आते थे। अब क्या है, many of things that were produced were probably, अब जितनी सारी जो चीज़ें मिली हैं हमें, ये कहीं ना कहीं किसी स्पेशलिस्ट लोगों ने, स्पेशल लोगों ने ये बनाया होगा, क्योंकि हर किसी के बस की बात तो नहीं है इतनी सारी चीज़ें बनाना, अलग-अलग लोग अलग-अलग चीज़ें बनाते होंगे। A specialist is a person who is trained to do only one kind of thing. अब स्पेशलिस्ट क्या होता है, हम उसे पर्सन को बोलते हैं जो सिर्फ एक ही काम कर सकता है। अब जैसे प्रोफेशन है हर किसी का, डॉक्टर है वो तो लोगों की देखभाल करेगा, आजकल टीचर है तो वो स्टूडेंट्स को पढ़ाएगा, ठीक है।
तो ऐसे ही क्या था, पहले के लोग जो थे स्पेशलिस्ट जो लोग थे उनको एक ही चीज़ को बनाने के लिए ट्रेन किया जाता था, जैसे कि कटिंग स्टोन या फिर स्टोन को कट करने के लिए, बीड्स को पॉलिश करने के लिए या फिर आ, किसी चीज़ में कुछ बनाने के लिए, ठीक है, ऐसे ट्रेन किया जाता था। Look at the illustration and see how well the face is carved and how carefully the beard is sewn. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक आपको एक इमेज दिखाई है, यहाँ पे कैसे कितने अच्छे से बनाया गया और ये बियर्ड देखिए कितने अच्छे से इसकी बनाई है। तो किसी स्पेशलिस्ट पर्सन ने ही ये चीज़ बनाई होगी जिसको मतलब ट्रेन किया होगा अच्छे से ये चीज़ बनाने में और इस चीज़ बनाने में वो माहिर होगा। तो मतलब स्पेशलिस्ट जी जो है वो ये चीज़ बनाते थे। अब कच्चे material, in search of raw material में जो लोग इधर से उधर जाते थे पहले, उनके बारे में बताया है। Raw material are substances that are either found naturally, जो तो नेचुरली मिलते थे हमें, जैसे कि वुड हो गया, ओर ऑफ मेटल हो गया, और जो कि क्या है फार्मर्स और जो हर्डर्स हैं उनकी हेल्प से हमें मिलते थे। They are then process to produce finished good. उसके बाद क्या उनको अच्छे से प्रोसेस किया जाता था, फिर एक अच्छा गुड बनाया जाता था। जैसे ओर्स ऑफ मेटल मिलते थे, वुड वुड से वेपन्स बना लिए, या फिर वो मेटल के जो ओर्स मिलते थे उससे फिर अच्छी अच्छी ज्वेलरीज या फिर चीज़ें बना लेते थे। तो रॉ मटेरियल लेके आते थे, फिर उसको अच्छी सी उसकी जो है चीज़ें वहाँ पे मतलब प्रोसेसिंग होती है अच्छे से, फिर उससे क्या है एक अच्छे गुड्स बनाते थे। जैसे कि यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया है, फॉर एग्जांपल जो कॉटन फार्मर प्रोड्यूस करते थे वो क्या था, एक रॉ मटेरियल है जिसकी हेल्प से क्या है क्लोथ बना रहे हैं। तो कॉटन क्या हो गया, एक रॉ मटेरियल हो गया और उसकी अच्छे से प्रोसेसिंग हो रही है तो क्लोथ बन रहा है जो कि ह्यूमन बीइंग फिर यूज़ कर रहे हैं अपने पहनने के लिए। While some of the raw material that the Harappans use, जो और कुछ रॉ मटेरियल जो हड़प्पन यूज़ करते थे वो क्या कभी कभी लोकली मिल जाते थे। और बहुत बार क्या होता था, बहुत बार जैसे कि copper, tin, gold, silver, precious stone हो गए, ये लोग जो है बहुत दूर इधर उधर जाके लेके आते थे। The Harappans probably got copper from the present day. Harappan probably copper का कॉपर कहाँ से मिलता होगा उनको, राज्यों अभी जैसे राजस्थान में भी कॉपर मिलता है तो वहाँ से कॉपर मिलता होगा, एंड इवन फ्रॉम ओमन से भी मिलता होगा जो कि अभी वेस्ट एशिया में प्रेजेंट है। Tin was tin which was mixed with copper, जो टिन है उसको कॉपर के साथ मिला के ब्रॉन्ज बनाते थे, uh, जो कि अभी कहाँ मिलता है, अफ़गानिस्तान और ईरान में अभी आजकल जो है प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं। और जो गोल्ड है वो अभी जो है कर्नाटक है वहाँ पे प्रेजेंट है, तो वहाँ से इन चीज़ों को ये सारी चीज़ें मिलती होंगी हड़प्पन्स लोगों को। और जो प्रीशियस स्टोन है लाइक अभी जो गुजरात, ईरान और अफ़गानिस्तान में है। अब देखिए फूड फ्रॉम पीपल, अब फूड कहाँ से आता था, पीपल थे जो थे इन लोगों को सिटीज़ में। While many people lived in the cities, जो थे बहुत से लोग जो सिटीज़ में रहते थे, कुछ लोग जो थे गाँव में रहते थे, एनिमल्स को आ, मतलब चराते थे, क्रॉप्स को ग्रो करते थे, ठीक है। तो यहीं से जो है सिटीज़ के जो लोग थे उनको फूड मिलता था। These farmers and herders supplied food to the craft person, जो शहर में क्राफ्ट पर्सन रहते थे, जो चीज़ें बनाते थे, स्क्राइब्स हो गया और जो रूलर्स थे सिटीज़ में, उन लोगों को ये गाँव के लोग फूड देते थे। ये गाँव के लोग अपने लाइक क्रॉप उगाते थे, एनिमल को पालते थे, ठीक है, उन सब वहाँ से ये लोग उनको फूड देते थे, ठीक है। We know food remains on the plant that the Harappan grew. अब जैसे हमें देखिए प्लांट्स, हमें जो है प्लांट या फिर सीड्स जो हैं ये सारी चीज़ें मिली हैं, जिससे कि हमें पता चला है कि जो हड़प्पन है वो ज़्यादातर वीट, barley, pulses, peas, rice, ठीक है, मस्टर्ड, ये सारी चीज़ें उगाते होंगे। A new tool the plough was use to dig the earth for turning the soil and planting seeds. अब एक जो टूल टूल था, ठीक है, यहाँ पे प्लो यहाँ पे आपको दिया है, ये मोस्टली खेत को खोदने के काम आता था और वहाँ सीड्स लगाने के काम आता था। While real plough which were probably made of wood have not, अब जैसे जो असली में जो प्लो यूज़ करते होंगे वो वो क्या था, वुड का बना हुआ था, तो इतने टाइम जो लकड़ी सड़ गई वो इतने टाइम सर्वाइव नहीं कर पाया। लेकिन toy model have been found, ठीक है, अब जैसे उसी का एक मॉडल जो बच्चों के खेलने के लिए बनाया गया कि मतलब ऐसे ही दिखता होगा प्लो, ये हमें जो है मिला था। As this region does not receive heavy rainfall, अब क्या था इस रीजन में हैवी रेनफॉल, बहुत भारी बारिश नहीं होती थी, तो सम फॉर्म ऑफ इरिगेशन, अब इरिगेशन करने के लिए कुछ चीज़ें, क्योंकि इरिगेशन के लिए पानी चाहिए, अब बारिश इस एरिया में ज़्यादा होती नहीं थी, तो क्या था वो इरिगेशन करने के लिए कुछ फॉर्म्स अपने अपनाते होंगे, जैसे कि क्या है वो पानी को कहीं स्टोर करके रखते होंगे, ठीक है, और जब ज़रूरत पड़ती होगी फील्ड्स में प्लांट को ग्रो करने के लिए तब वो देते होंगे, तो वो इरिगेशन के फॉर्म भी यूज़ करते होंगे। और जो हड़प्पन्स थे वो अपने कैटल, शीप और बफलो को चराते थे, ठीक है। Water and pastures were available around the settlements, और क्या है हमें वाटर और जहाँ वो रहते थे उनके अराउंड वाटर और ये सारी चीज़ें मतलब ऐसे ही एरिया में रहते होंगे जहाँ वाटर अच्छे से अवेलेबल हो। लेकिन क्या करते होंगे जब ड्राई समर मंथ होते होंगे ना, however in the dry summer month large herd of animals were probably taken to the greater distance. फिर क्या करते होंगे जब पहले वो पानी वाले एरिया में रहते होंगे, जब वो पानी सूख जाता होगा होगा तो क्या करते होंगे जो अपना एनिमल्स है उसका झुंड हो गया वो उनको क्या है बहुत ही कहीं दूर जगह पे ले जाते होंगे जहाँ की वो ग्रास और पानी ढूंढ पाए, ऐसी जगह पे अपने एनिमल्स को ले जाते होंगे। और वो क्या फ्रूट्स भी कलेक्ट करते होंगे, जैसे कि बर हो गया, और वो फ़िश को पकड़ते होंगे, उनको हॉन्ट करते होंगे, ठीक है, उनको मारते होंगे, ऐसे वो लोग जो है रहते थे। A closer look Harappan towns in Gujarat. अब गुजरात में जो जो हड़प्पन टाउन्स हैं, ठीक है, उनको हम देखते हैं। The city of Dholavira was located on Kandi Bet in the Rann of Kutch, जो सोलरी है हमने सिटी दिया है धोलावीरा, ठीक है। Where there were fresh water, और वहाँ क्या है फ्रेश वाटर और फर्टाइल सॉइल जो है प्रेजेंट थी।
अब जैसे ऊपर जैसे हमने पढ़ा था ना, कुछ हड़प्पन सिटीज़ थी जो दो पार्ट में, unlike some of the other Harappan cities which were divided, ऊपर हमने देखा कि दो पार्ट में हड़प्पन सिटीज़ जो है डिवाइड की गई थी, एक वेस्ट वाला ईस्ट वाला ना, सिटेडियल पार्ट और लोअर पार्ट। तो उनकी तरह इसे नहीं डिवाइड किया गया था इस धोलावीरा को, इसको हमने क्या है तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था। और हर पार्ट में क्या था, बहुत हर each part was surrounded with massive stone walls, बहुत ही बड़े बड़े पत्थरों की दीवार से सराउंडेड था। और क्या था, विथ एंट्रेंस थ्रू गेटवेज, और तो बहुत बड़े गेट बनाए गए थे जहाँ से लोग एंटर करते थे। There were also a large open area in the settlement, और जहाँ पे लोग रहते थे वहाँ पे बहुत ही खुला एरिया भी था, ठीक है। और जहाँ पे क्या होता होगा, सेरेमनीज चीज़ें जब वो कुछ भी उनकी चीज़ें सेलिब्रेट करते होंगे तो उस ओपन ओपन एरिया में सेलिब्रेट करते होंगे। Other found finds include large letters of the Harappan script that were carved out of white stones and perhaps inlaid in wood. और फिर लोगों ने ये भी देखा कि बहुत से स्क्रिप्ट जो कि अभी वाइट स्टोन में कार्व किए गए हैं वो सारे उन लोगों को मिले। This is a unique find as generally Harappan writing has been found in small object. और जैसे अभी हमने ज़्यादातर देखा ना कि जो हड़प्पन है उन लोगों की जो राइटिंग है वो हमने सील दिखाया था, उसमें चीज़ें वो लिखते थे, लेकिन क्या है फिर हमें बड़े-बड़े स्टोन्स में भी जो है चीज़ें मिलने लगी। और फिर जो लोथल की सिटी थी जो कि ट्रिब्यू ट्रिब्यूटरी ऑफ the Sabarmati जो कि गुजरात में है, वहाँ पे भी लोथल की सिटी थी जो कि it was situated near area, वो ऐसे एरिया में प्रेजेंट थी जहाँ पे रॉ मटेरियल्स पाया जाता था, जैसे कि सेमी प्रीसियस स्टोन हो गया, वो यहाँ पे क्या था ईजिली अवेलेबल था। So this was an important centre for making object. तो ये जो प्लेस थी जो लोथल थी गुजरात में, ठीक है, ये uh, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस थी जहाँ के लोग क्या है स्टोन से ऑब्जेक्ट बनाते थे, क्योंकि यहाँ पे स्टोन क्या है बहुत ईजीली पाया जाता था, और मेटल हो गया, ठीक है। और क्या था यहाँ पे, there were also store houses in the city. और यहाँ पे क्या है हाउसेज भी थे, जो स्टोर हाउसेज भी थे सिटी में जहाँ लोग सामान अपना रखते थे, ठीक है। Many seals and sealings of seals on were found, और बहुत सारे सील्स जो हैं और इनके इम्प्रेशन जो सील्स के हैं वो सारे हमें स्टोर हाउस में पाए गए हैं। तो हमने यहाँ पे देखा ना हड़प्पन में जो डिफरेंट सिटीज़ थी वो कैसे डिवाइड की गई थी। सबसे पहले देखा सिटी जो हमने सबसे पहले देखी दो पार्ट में डिवाइड गई थी, सिटेडियल पार्ट जो हायर वाले पार्ट में था और लोअर पार्ट जो थोड़ा लोअर एरिया में सिटीज़ थी, ठीक है। फिर इसके बाद हमने इस, मतलब धोलावीरा के बारे में भी पढ़ा, यहाँ पे लोग कैसे रहते थे, फिर लोथल के हमने बारे में पढ़ा, ठीक है। तो हड़प्पन में क्या है बहुत सारी सिटीज़ थी हड़प्पा में और वो डिवाइड थी मतलब।
और यहाँ पे क्या है, हमें जो building, a building that was found here was probably a workshop. यहाँ पे हमें बिल्डिंग भी मिली जो कि वर्कशॉप रही होगी, जहाँ पे क्या बनाते होंगे लोग, पीस ऑफ स्टोन और क्या था, सारी चीज़ें यहाँ पे लोग बनाते होंगे। अब देखिए a mystery of the end. अब जैसे हड़प्पा सिटीज़ तो जो, जो थी, अब ये ख़त्म कैसी हुई इसके बारे में अभी तक किसी को पता नहीं चला है। बस लोग अपना अपना एक अनुमान लगाते हैं, एक आइडिया लगाते हैं कि हाँ ऐसे ख़त्म हो गई होगी। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ, around thirty nine hundred years ago, thirty nine hundred साल पहले we find the beginning of the major change. अब थर्टी नाइन हंड्रेड ईयर पहले हमने देखा कि बहुत ही बड़ा चेंज आया यहाँ पे, जो चेंज था उसकी शुरुआत हुई। और जो लोग थे उन्होंने बहुत सारी शहरों में वहाँ रहना छोड़ दिया हड़प्पा में, और जो राइटिंग सील्स और वेट्स थे वो फिर ज़्यादा यूज़, फिर उन्होंने उन्हें और यूज़ नहीं किया, नहीं बनाया। Raw materials brought from the long distance become rare. जो रॉ मटेरियल वो लंबे डिस्टेंस ट्रैवल करके लाते थे, फिर वो भी चीज़ें बहुत कम होने लगी। और मोहनजोदाड़ो में हमने देखा कि जो गार्बेज है वो स्ट्रीट्स में कैसे इकट्ठा किया गया है, और ड्रेनेज सिस्टम भी बहुत ही ज़्यादा ब्रोक हो गया है। और मतलब अच्छी बिल्डिंग्स, पहले क्या था, इम्प्रेसिव बिल्डिंग, अच्छे अच्छे स्टोन को अच्छे से वीट सॉरी ब्रिक को अच्छे से बेक करके बिल्डिंग बनाई जाती थी। फिर हमने देखा कि ऐसी अच्छी बिल्डिंग्स भी नहीं बनाई जा रही हैं स्ट्रीट में। तो ये सारी चीज़ें क्यों हुई एकदम से, तो अब इसका पता तो अच्छे से पता नहीं चला है हमें। अभी जो लोग हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट है, वो बस एक अनुमान लगाते हैं कि ऐसा हुआ होगा। तो सब लोग सोचते हैं कि सारी नदियाँ सूख गई होंगी इसलिए ऐसा हुआ होगा। Other suggest that there was deforestation. कुछ सोचते हैं कि वहाँ डिफॉरेस्टेशन हो गया होगा, सारे जंगल काट दिए होंगे लोगों ने, अपने सिटीज़ को डेवलप करने में सारे जंगल काट दिए होंगे इसलिए ऐसा हुआ होगा। और लोग सोचते हैं this could have happened because fuel was required for baking bricks. अब वो सोचते थे कि क्योंकि फी फ्यूल जो है ब्रिक को बेक करने के लिए चाहिए होगा, उनके पास फ्यूल ख़त्म हो गया होगा, ठीक है। कुछ लोग सोचते हैं कि beside grazing by large herds of cattle, sheep and goat may have destroyed the green cover, कि उन लोगों ने कैटल शीप अपनी उन लोगों को इतना ज़्यादा चराया होगा कि जो ग्रीनरी थी वो सारी ख़त्म हो गई होगी, ठीक है। और कुछ लोग सोचते हैं कुछ एरिया एरिया में क्या है बाढ़ आ गई होगी, लेकिन मतलब इनका अभी तक कोई ऐसा रीज़न जो रियल में रीज़न है वो नहीं पता चला है कि रीज़न क्या था। अब देखिए अगर फ्लडिंग भी हो रही है या रिवर ड्राई भी हो रही है तो ऐसा होगा कि किसी किसी एरिया में होगी ना, ऐसा तो नहीं है पूरा हड़प्पा सिटी या हर एरिया में फ्लडिंग या ड्राई मतलब सूखा पड़ जाएगा। अब ये अभी अच्छे से हमें पता नहीं चला है। या फिर ऐसा भी लोग बोलते हैं कि जो रूलर है उन्होंने अपना कंट्रोल खो दिया होगा अपनी सिटी से।
और in any case the effect of the change are quite clear ठीक है। तो मतलब बहुत से लोगों ने अपनी अलग अलग कहानियाँ करके बता दी कि बाढ़ आ गई होगी या डिफॉरेस्टेशन हो गया होगा या चर, जो पशु है उनको ज़्यादा चरा दिया होगा। तो अभी भी मिस्ट्री है ये एक, अभी भी मतलब एक सॉल्व नहीं किया गया है कि कैसे हड़प्पा सिटी जो है वो डैमेज हुई होगी एकदम से, ठीक है। तो स्टूडेंट इस चैप्टर में इतनी ही सारी चीज़ें हैं, तो I hope मैंने आपको जो भी चीज़ें पढ़ाई हैं आपको समझ में आई होगी। So thank you so much.